हेलो गाइस वेलकेम बैक अगेन मेरे नाम है अमन्य तो गाइस बिना कोई देरी के वीडियो शुरू करते हैं जहां हम बात करेंगे क्रिकेट में हुए दस हाई वॉल्टेज फाइट्स के बारे में नमबर टैन पर जो क्लिप है वो है ओस्टेरिया और इंग्लेंड के बीच 2013 में हुई एशे सीरीज के चौथे मैच का जहां जॉनसन बोल्स फैक्टने के लिए आते हैं लेकिन केविन पिटरसन साइड स्किन की वज़े से क्रीज से दूर हट जाते हैं इस से जॉनसन गुसा हो पिटरसन बार बार चान बूच कर बोल उनकी तरफ मार रहे थे इसकी वज़े से मेरान के बाहर भी उनके बीच जड़ब हो चुकी थी और शायर भाही गुसा मेरान पर भी देखने को मिल गया ये वीडियो वर्ड कप 2011 के पहले मेच का है जहां विराट कोली बांगले देश भी मिल जाती है ये इंसिडेंट जनवरी 2013 में ओस्टेलिया और श्रीलंका की बीच मैलबन क्रिकेट ग्राउंड में हुए T20 मैच का है जहां ओस्टेलिया को जीत के लिए आखरी बोल पर चार रनों की ज़रूत होती है श्रीलंकन कैप्टन एंजिलो मैथ्यूस प्लेयर्स में कहां सुनी हो जाती है बाद में मैक्सवल ने ट्वीटर पर इस इंसिडेंट पर श्रीलंका टीम से माफी भी मांगी थी ये कलिए पाकिस्तान और श्रीलंका के बीच अगस्तर 2014 में हुए थर्ड टी-20 का है श्रीलंका की बैटिंग के दो राद एहमें शहजाद और दिल्शान में कहां सुनी हो जाती है एंड इवन शहजाद दिल्शान को धक्का भी मार देते हैं इस मैच के बाद कर एक और सीन भी सामने आता है जिसमें खिलाडी जब मैदान से बाहर जा रहे होते हैं तब एहमेश शहजाद दिल्शान को उनका ध्रम परिवतन करने के लिए बोलते हैं जो आप इस क्लिप में साफ तरीके से सुन भी सकते हैं और छोव लो प्रगब गखो इसीन जो रहा जो इस दएख भी सोग्स तूछाइ को प्रेख भी साथ समय वुड़ेख जो टिल्शान को प्रगब गख बंगेश्गीव प्रगा बेख भी इस धूड़े से जो जो थेख भी स्वाइव ऑदिल्ट प्रगब ऋड़े पर यह इंसिडेंट 2017 में हुई केरिबियन प्रीमियर लीग का है पारी के 16 वे ओवर में रकीम कॉरनवाल बैटिंग कर रहे थे ता पोलाड की बोल उनके पेट में जा लगती है जिसके बाद रकीम पेन की वज़े से 18 वे ओवर में 44 गेंडों पर 78 नन बना कर रिटारों कर जा रहे होते हैं लेकिन इसी बीच पॉलाड साड़े 6 फिट लंबे और 143 किलो वेट के रकीम कॉरनवाल को ना खेल पाने पर सुना लग जाते हैं जो इस क्लिप में साफतो पर देखा जा सकता है ये क्लिप 2009 में इंडिया और उस्टेलिया की बीच हुए नाकपुद वंडे का है पहली इनिंग के 28 वोवर में जब धोनी एदन के लिए दोड़ते हैं तो जॉनसन उनके रास्ते में आ जाते हैं वो दोनी जॉनसन से टकरा कर नीचे गिर जाते हैं वो जार इसके बाद तो आप दोनी का गुस्ता देखी सकते हैं इस इंसिडेंट के बदले में दोनी अगली ही गेन पर एक कड़क चोका जड़ देते हैं बाद में इस मैच में दोनी ने एक सो साथ दनों को शत्किय पारी खेली एंड इंडिया ने इस मैच में उस्टेलिया को 354 दनों को टारगेट भी दिया ये इंसिडेंट एश्या कप 2010 का है गोतम गंबिर बेटिंग कर रहे होते हैं सही देजमल की गेंट पर कामरान अकमल कॉट बिहाइंड के अपिल करते हैं लेकिन गंबिर आउट नहीं होते हैं इसके बाद ट्रिंक्स ब्रेक में दोनों की लाडियो को बीच कहा सुनी हो जाती है तब ही दोनी बीच बचाओ करते हुए हसते हुए गंबिर को दूर ले जाते हैं ये क्लिप भी सेम मेच का है मेच की सेकंड इनिंग का सेताइस ओवर शोयब अक्टर डाल रहे थे और क्रीस परते हरबजन सिंग ओवर की दूसरी गेंड पर हरबजन सिंग शोयब को चक्का मार देते हैं इसके बाद शोयब बक्तर जब मेच का उनन चांस ओवर लेकर आते हैं तो आखरी दो गेंड उपर हरबजन सिंग क्रीज पर होते हैं वो शोयब उनको दो बाउंसर स्डॉट निकाल देते हैं इस पर दोनों की राडियों में कहा सुनी हो जाती है मेंच काफी रोमान चक था आख्ती दो गेंडों पर भात को जीत के लिए तीन दनों की सुरॉट होती है लेकिन हरबजन सिंग मुहंबद आमिद की गेंड पर छक्का मार कर भात को जीता देते हैं इसल्वेज प्वड़ां देते हैं बड neighbor कि आए लुकति दोन वार ऱ्ट cancel के लि 다양ateés दोन ओाच इंग प्राजन सेंहन गौ क्वड़े संग घन्स संग भींदाव को एरनां हुआ पावड़न सेगई अईरो, हुआ पावड़न सेगी। यह एक पीछिछ पिछ।